आज हम बनाएंगे aslam butter chicken. इसका टेस्ट बहुत ही डिफरेंट होता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। पुरानी दिल्ली में बहुत मशहूर है aslam butter chicken, काफ़ी वहाँ ज़्यादा भीड़ होती है। तो हम इसे घर में ओरिजिनल तरीके से बना सकते हैं एक ख़ास मसाले के साथ। चलिए तो इसे बनाना शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आयशा, आप सभी का welcome है cooking with ApS में। सबसे पहले यहाँ पर हमने आधा किलो chicken ले लिया है। इसे अच्छे से धुलने के बाद छन्नी में रख देना है ताकि इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटी चम्मच पीली मिर्च। अगर पीली मिर्च नहीं है तो आप हरी मिर्च का पेस्ट डाल सकते हैं, लेकिन कबाब हो या तंदूरी chicken हो या तंदूरी टिक्का, पीली मिर्च का इस्तेमाल होटल वाले ज़रूर करते हैं। अब यहाँ पर पसंद के मुताबिक नमक और आधा नींबू का रस हमने ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। फर्स्ट मैरिनेशन करना बहुत ज़रूरी है, तो इसे मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर साइड में रख देते हैं। तब तक सेकंड मैरिनेशन के लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बाउल ले लिया है और इस पॉइंट पर आपको दही लेना है, दही गाढ़ा लेना है और यहाँ पर हमने तीन बड़ा चम्मच दही लिया है। साथ ही एक छोटी चम्मच तंदूरी मसाला हमने ऐड किया है, एक छोटी चम्मच चाट मसाला, काली मिर्च आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच काला नमक और यहाँ पर हमने ऐड कर दिया है पीली मिर्च आधी छोटी चम्मच। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। इस बात का ख्याल रहे कि हमने chicken में भी नमक डाला है, तो थोड़ा सा यहाँ पर डालना है और इसे हम फिर से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरी चटनी, एक मुट्ठी धनिया, नौ से दस पुदीना के पत्ते और पाँच से छः हरी मिर्चें लेकर इसकी चटनी बना ली थी। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो चुका है तो अब हम इसमें chicken डाल देंगे। इसे भी अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से अगर हम butter chicken बनाते हैं तो chicken के अंदर तक मसाले चले जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा chicken जूसी बनकर तैयार होता है। तो हम आपको आगे दिखाएंगे कि ये कितना ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। इसे हम एक घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अगर घर में कोई मेहमान आने वाले हों या घर में कोई पार्टी हो तो एक दिन पहले आप इस तरीके से मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हैं। दूसरे दिन आप इसे फटाफट बना लें। तो यहाँ पर एक घंटा हो चुका है। एक हमने यहाँ पर पैन ले लिया है, तीन बड़ा चम्मच हमने तेल ऐड कर दिया है। इस पॉइंट पर आप बटर भी डाल सकते हैं। अब सभी chicken को इसमें डालने के बाद अच्छे से सेट कर देना है कि जितने भी chicken का पीस है वो पैन में टच होना चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर कलर लाना बहुत ज़रूरी है।
पानी सूखने तक इसे खोलकर ही हम फ्राई करेंगे। जब पानी अच्छे से सूख जाएगा और chicken के ऊपर लाइट गोल्डन कलर आ जाएगा, उसके बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। आप देख सकते हैं पानी अच्छे से सूख चुका है, तो इसकी लीड लगाकर हमें पहले नहीं पकाना होता है, इसे उलट पलट कर हम फ्राई कर लेंगे। तो chicken अभी हमने गलाया नहीं है, सिर्फ फ्राई किया है। तो फ्राई करने के बाद क्या करेंगे, इस पॉइंट पर फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसकी लीड लगा देंगे। लीड लगाने के बाद chicken गलने तक हम इसे पका लेंगे। पाँच से छः मिनट के लिए हमने इसे पका लिया है और इसका टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो चुका है, कलर भी इसके ऊपर आ गया है। तो इस पॉइंट पर फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमने आधा कप क्रीम ले लिया है, आप घर की मलाई भी ले सकते हैं। पाँच बड़ा चम्मच हमने दही ऐड कर दिया है, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। अब इस पॉइंट पर एक छोटी चम्मच हरी चटनी ऐड करेंगे जो हमने chicken में ऐड किया है। अब कुछ मसाले इसमें ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी चम्मच हमने चाट मसाला लिया है, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। दोनों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आधा मसाला हम यहाँ पर ऐड करेंगे और आधा मसाला हम गार्निशिंग में इस्तेमाल करेंगे। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे स्किप बिल्कुल नहीं करना। butter chicken का ये ख़ास इंग्रेडिएंट है। ये तैयार हो गया है। तो अब यहाँ पर हमने एक जाली ले ली है, गैस का फ्लेम ऑन कर देना है और जाली के ऊपर जितने भी chicken हैं सभी को आपको रख लेना है। अगर आपके पास जाली नहीं है तो हम जो कबाब बनाते हैं, जो शीख होती है, उस शीख में आपको chicken को डालना है और गैस के ऊपर उसे सेक लेना है। तो इस तरीके से उलट पलट कर हम अच्छे तरीके से सेक लेंगे। अब इसके ऊपर बटर या घी अप्लाई कर लेंगे और इस पॉइंट पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। सभी के ऊपर कलर बहुत अच्छा आ गया है और खुशबू तो और भी ज़्यादा अच्छी आ रही है, पूरे घर में खुशबू फैल गई है। अब यहाँ पर एक तसला में हमने ट्रांसफ़र कर दिया है और यहाँ पर हमने एक तड़का पैन लिया है जिसमें दो बड़ा चम्मच बटर ले लिया है और इसे अच्छे से हमें मेल्ट कर लेना है, यानी पिघला लेना है। बटर जलना नहीं चाहिए, जैसे ये पिघल जाए वैसे फ्लेम को ऑफ कर देना है। इसे सर्व करने का तरीका यही है कि chicken के ऊपर हम चारों तरफ से क्रीम डाल देंगे। अब इसके ऊपर मेल्ट किया हुआ बटर डालेंगे। butter chicken में क्रीम की भी क्वांटिटी अच्छी खासी होती है और बटर तो बहुत ज़्यादा होता है। असलम होटल में आपने खाया है तो आपको पता होगा कि इसमें कितना बटर का इस्तेमाल होता है। अब लास्ट में हमने इसमें चाट मसाला ऐड कर दिया है और ये हमारा असलम butter chicken तैयार हो गया है। हमने इसे स्टील का तसला में सर्व किया है, आप इसे कोई भी बर्तन में सर्व कर सकते हैं। असलम होटल में इसी तरीके से स्टील के बर्तन में सर्व किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बटर भी होता है।
इसे आप प्लेन रोटी, रुमाली रोटी के साथ भी खाइए, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि इसमें बटर की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, इस वजह से हमें कोई भी बटर नान या फिर पराठे की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये देखिए, अंदर तक chicken गल चुका है और मसाले भी अंदर तक एब्जॉर्ब हो चुके हैं। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें आप लोगों का फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। असलम butter chicken बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।